हरिओम जयतु संस्कृतम सर्वेभ्यः नमो नमः। सबको मेरा नमस्कार। आज हम कक्षा आठवीं का चतुर्थ पाठ पढ़ेंगे, चौथा पाठ पढ़ेंगे। पाठ चार का नाम है सदैव पुरतो निदेहि चरणम, हमेशा आगे ही कदम रखो। इस पाठ के रचयिता हैं श्रीधर भास्कर वर्णेकर। उन्होंने इस पाठ में हमेशा आगे ही बढ़ने का आह्वान किया है कि हमेशा आगे ही बढ़ना है। चल चल पुरतो निदेहि चरणम, चल चल करते हैं चलो चलो, पुरतो आगे, निदेहि चरणम, चरणम करते हैं कदम, निदेहि रखो बढ़ाओ, चलो चलो आगे कदम रखो या आगे कदम बढ़ाओ। पुरतो का अर्थ है आगे, चलो चलो आगे कदम बढ़ाओ। सदैव पुरतो निदेहि चरणम, सदैव हमेशा, पुरतो आगे, निदेहि चरणम कदम बढ़ाओ, हमेशा आगे कदम रखो, निदेहि का अर्थ रखो या बढ़ाओ, हमेशा आगे कदम रखो। गिरि शिखरे ननु निज निकेतनम, गिरि शिखरे का अर्थ है पर्वत की चोटी पर, ननु निज निकेतनम कि मेरा जो निकेतन है, निवास है, वह पर्वत की चोटी पर है, मेरा निवास पर्वत की चोटी पर है। बिनैव यानम नगारोहणम, बिना यान के ही, नगा का अर्थ है पर्वत, नगारोहणम पर्वतारोहण, पर्वत पर चढ़ना है, बिना यान के ही मैं पर्वतारोहण करता हूँ। बलम स्वकीयं भवति साधनम सदैव पुरतो निदेहि चरणम। बलम अपना बल, स्वकीयम अपना बल ही साधन होता है, सदैव पुरतो निदेहि चरणम हमेशा आगे कदम रखो। पथि पाषाणः विस्मा प्रखरः, पथि, पथि का अर्थ है रास्ते में, पाषाणः विस्मा प्रखरः टेढ़े मेढ़े और नुकीले पत्थर, पाषाणा का अर्थ है पत्थर, टेढ़े मेढ़े नुकीले पत्थर रास्ते में हैं। हिंस्रः पशवः परितो घोरा, हिंस्रा हिंसक पशु, परितो चारों तरफ से, घोरा चारों तरफ भयंकर व हिंसक पशु हैं। सुदुष्करम खलु यद्यपि गमनम, यद्यपि जाना सुदुष्करम, जाना जबकि बहुत कठिन है। गमनम करते जाना, जाना गमन करना, गमन जबकि बहुत कठिन है, फिर भी सदैव पुरतो निधेहि चरणम, हमेशा आगे ही कदम रखो। जही ही भीतिम भज भज शक्तिम, जही ही, जही ही का अर्थ है कि छोड़ो, भीति भय को, भज भज शक्तिम शक्ति को भजो जपो, विधेहि राष्ट्र विधेहि विधेहि राष्ट्रे तथा अनुरक्तिम, राष्ट्रे देश के प्रति, तथा अनुरक्तिम प्रेम को रखो। कुरु कुरु सततम ध्येय स्मरणम, कुरु कुरु करो करो हमेशा, ध्येय स्मरणम अपने लक्ष्य का हमेशा स्मरण करो। सदैव पुरतो निधेहि चरण, हमेशा आगे ही कदम बढ़ाओ या रखो। तो इसका जब आप हिंदी अनुवाद करेंगे तो उसको इस तरह से करेंगे। यहाँ पे देखेंगे इस तरह लिखेंगे, चतुर्थ पाठ सदैव पुरतो निधेहि चरणम। फिर पहले का इस तरह से थोड़ा सा लिखेंगे संस्कृत का, फिर लास्ट उसका अंतिम अक्षर लिखेंगे, फिर इसका सरलार्थ करेंगे। चलो चलो आगे कदम रखो अथवा बढ़ाओ, हमेशा आगे कदम रखो। रखो भी लिख सकते हैं, बढ़ाओ भी लिख सकते हैं। गिरी शिखरे दूसरे का है और यहाँ पे पुरतो, मेरा निवास पर्वत की चोटी पर है, बिना यान के ही मैं पर्वतारोहण करता हूँ, पर्वत पर चढ़ता हूँ। अपना बल ही साधन होता है, हमें हमेशा आगे कदम रखना है। क्या कहा, कहा गया है, हमें हमेशा आगे कदम बढ़ाओ। आगे तीसरा, पथि डैश डैश पुरतो, मार्ग में टेढ़े मेढ़े और नुकीले पत्थर हैं, चारों तरफ भयंकर व हिंसक पशु हैं, गमन जबकि बहुत कठिन है, फिर भी हमेशा आगे कदम बढ़ाओ। उसके बाद है अगला कि भय को त्याग दो, शक्ति को भजो, सेवन करो, शक्ति को भजो, स्वदेश से प्रेम करो, अनुराग करो, अपने लक्ष्य का निरंतर ध्यान रखो, हमेशा आगे कदम बढ़ाओ, हमेशा आगे कदम रखो। इस तरह से आप इसके, इसको लिखेंगे, समझेंगे। धन्यवाद।